के विधायक से ही जिन्होंने ये बात कंफर्म किया है कि इकतालीस के इकतालीस विधायकों की सहमति इस पर बनी है कि Nayab Singh Saini ही मुख्यमंत्री रहेंगे। कुछ अगर रूठे हैं, कुछ निकल के गए हैं, तो वो ऐसी कोई बात नहीं है, सर्वसम्मति से ये बात आगे निकल के आई है। कोई डिप्यूटी सीएम होगा कि नहीं, उप मुख्यमंत्री होगा कि नहीं, अभी तक इस पर फैसला नहीं है। आज शाम को पांच बजे Nayab Singh Saini वहां पर आ, आ, हरियाणा में चंडीगढ़ में शपथ ग्रहण करेंगे। यतेंद्र हमारे साथ हैं, तो सर्वसम्मति से बनी है, लेकिन सेंट्रल पर्यवेक्षक वहां पहुंचे हैं, सेंट्रल कमांड से कुछ निर्देश आए हैं और उसी का पालन किया गया है। लेकिन चौबीस घंटे नहीं हुए यतेंद्र, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने manohar lal khattar की जमकर तारीफ की थी द्वारका एक्सप्रेसवे के खुलने के बाद, उस भाग का जो कि गुरुग्राम का पक्ष है, हरियाणा पे आता है, उन्होंने manohar lal khattar को कर्मठ मुख्यमंत्री बताया था। और ये बात भी, इस बात से भी सब लोग जानकार हैं कि manohar lal khattar प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जो बीजेपी की टॉप लीडरशिप है उसके काफी करीब है। तो क्या वजह है ये फेरबदल हुआ है? कहीं ना कहीं क्या उनके एलिवेशन की बात हुई है कि दस साल आप हरियाणा में मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अब आइए सेंटर में आइए, लोकसभा चुनाव के बाद वहां सेंटर में कार्य कीजिए।
देखिए बिल्कुल आनंद, अगर बीजेपी की रणनीति जाने और प्रधानमंत्री मोदी की जो बात कर रहे हैं तारीफ है, तो वो भी उसी रणनीति का एक हिस्सा था कि जब उनका बदलाव होगा तो कहीं लोगों को ये ना लगे कि, कि बीजेपी नेतृत्व उनसे नाराज है या उनसे कुछ कमियां हुई हैं या गलतियां हुई हैं, उन्होंने काम सही से नहीं किया। तो प्रधानमंत्री मोदी ने साफ कर दिया था कल के भाषण में कि मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने अपने कार्यकाल में काफी ऐसे काम किए जिससे हरियाणा विकास की दिशा में आगे बढ़ा। इसी वजह से, लेकिन एक बदलाव बदलाव भी जरूरी होता है क्योंकि जन आकांक्षाएं बदलाव को लेकर बड़ा पॉजिटिव तरीके से सोचती है, क्योंकि दस साल का समय कम नहीं होता, दस साल का समय काफी होता है। और बीजेपी की आप पॉलिसी देखिए, किसी भी राज्य में देखिए तो हमेशा ज्यादातर ऐसे नेताओं को हटाकर नए चेहरों को सामने लाने का काम किया जो जोश खरोश के साथ और अति जो और अधिक आत्मविश्वास के साथ काम करें। और हरियाणा में उसी पॉलिसी के तहत ये चेंज किया गया है। और आपको न्यूज़ एटीन इंडिया पर हमने पहले ही बताया कि सूत्र ये भी दावा कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री को दरकिनार, जो खट्टर थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया, उन्हें दरकिनार पूरी तरह से नहीं किया जाएगा, लोकसभा का उन्हें चुनाव लड़ा, लड़ाया जाएगा, यानी कि सम्मान पूर्वक उनको अगली जगह उनके लिए निर्धारित कर दी गई है।
जी
और जहां तक अब बात है, शाम पांच बजे शपथ ग्रहण होगा, Nayab Saini मुख्यमंत्री पद के तौर पर शपथ लेंगे और उम्मीद है कि जो अब मंत्रिमंडल में जो शपथ होगी उसमें भी नए चेहरे देखने के तौर पर मिलेंगे, जिस तरह से गुजरात की तर्ज पर हुआ था। जी
तो गुजरात, लेकिन गुजरात में जो घटा था यतेंद्र, वो अट्ठारह महीने पहले घटा था और वहां पर पूरा बदल फेरबदल हुआ। उसके बाद जैसा आपने कहा अठारह महीने के अंदर जब चुनाव हुए, उसके बाद वहां पर विधानसभा चुनाव हुए, बीजेपी ने तो पूरी तरह से सफाया कर दिया विपक्ष का झाड़ू और अप्रत्याशित जीत मिली थी। लेकिन क्या हरियाणा में वो फेरबदल होगा? क्या लोकसभा चुनाव से पहले कुछ कद्दावर नेता जैसे अनिल विज पैदल निकल गए तो क्या वो दुखी हो जाएंगे? उनको कैसे अकोमोडेट किया जाएगा? और ये पूरा, इसको पूरे जो मंत्रिमंडल है, इनका कैबिनेट है, इसको क्या पूरी तरह से नए सिरे से बुना जाएगा? सीएम भी नया चुना और कैबिनेट भी नया बुना, ऐसा ही हम देखेंगे हरियाणा में?
देखिए, बिल्कुल सूत्रों का यही दावा है कि अब कैबिनेट में नए सदस्य देखने को मिलेंगे। जहां तक अनिल विज की बात है, अनिल विज इस्तीफा दे चुके हैं, सरकारी गाड़ी इस्तीफा देने के बाद छोड़नी पड़ती है और यही किया अनिल विज ने। और वो नैतिकता के नाते अपनी जो पर्सनल गाड़ी गाड़ी उनकी खड़ी थी उस तरफ वो गए हैं, क्योंकि यानी कि सरकारी गाड़ी में उन्होंने कदम नहीं रखा, क्योंकि उनको भी पता है कि अब नए चेहरे पर लिए जा सकते हैं और शायद पुराने चेहरों को दर दरकिनार किया जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक बड़ा मैसेज देना था। क्योंकि गुजरात में जो आप अठारह महीने की बात कर रहे हो, हर जगह का समय तय करते हैं और ये तय ये तीनों लोग जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा तय करते हैं कि समय कब सही रहेगा, वो अपने फीडबैक के आधार पर उस समय का चुनाव करते हैं। और गुजरात में अठारह महीने पहले की बात करें, चाहे हरियाणा में अब की बात करें, ये ये शायद उनको मुफीद समय लगा कि ये सटीक समय, इस वजह से उन्होंने इस समय को चुना। और यही कारण था कि जो कल हरियाणा की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में जो हरियाणा कोर ग्रुप की बैठक होने वाली थी उसको टाल दिया गया, क्योंकि ये बदलाव जरूरी था। इस बदलाव के बाद अब लोकसभा सीटों को लेकर फैसला होगा, क्योंकि विधानसभा चुनाव में भी ज्यादा समय नहीं है। तो यही नेतृत्व जो हरियाणा के लिए अब चुना गया है, यही नेतृत्व लोकसभा के साथ साथ विधानसभा चुनाव में जाएगा।
जी
और बीजेपी की कोशिश यही रहेगी कि जिस तरह से बाकी के राज्यों में जीत मिली नेतृत्व परिवर्तन के बाद, उसी तरह से हरियाणा में भी जीत मिलेगी, क्योंकि बीजेपी आगे की काफी सोचकर चलती है, आगे की रणनीति के हिसाब से चलती है, वो एक दो महीने के हिसाब से नहीं, वो सटीक समय के हिसाब से रणनीति बनी।
जी यतेंद्र, लक्ष्मण लक्ष्मण यादव जी का रिएक्शन आ रहा है, देखते हैं, सुनते हैं उन्होंने क्या कहा।
Nayab Saini जी को विधायक दल का नेता बना दिया, पाँच बजे शाम को ओथ होगी। Nayab Saini जी को विधायक दल का नेता बना दिया, पाँच बजे शाम को ओथ होगी।
पांच बजे शाम को शपथ ग्रहण समारोह, विधायक दल का नेता Nayab Saini जी बन गए हैं। क्षेत्र प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष थे Nayab Saini, तो जो बीजेपी के संगठन में काम कर रहे थे उनको मुख्यमंत्री बनाया। यतेंद्र, आपने एक बहुत इंटरेस्टिंग बात यहां पर यह कही कि सरकारी गाड़ी, जब तक आप इस्तीफा दे देते तो उसके बाद आप सरकारी गाड़ी में नहीं जाएंगे, इसीलिए शायद अनिल विज अपनी निजी गाड़ी में गए, पैदल चलकर निजी गाड़ी में गए। तो ऐसा भी हो सकता है कि अनिल विज को भी अकोमोडेट किया गया हो। बड़े सीरियस सीनियर मंत्री हैं जो दस साल से कार्यरत रहे हैं और होम मिनिस्टर का जो कार्यभार है उन्होंने संभाला है गृह मंत्री का हरियाणा में। लेकिन manohar lal khattar क्या करनाल से लड़ेंगे? और दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट, यहां पर अब जेजेपी क्या करेगी? दुष्यंत चौटाला और जेजेपी, इस फेरबदल, बीजेपी के इस फेरबदल के बाद जेजेपी क्या करेगी?
देखिए आनंद, जहां तक जेजेपी की बात है तो जेजेपी का साफ है कि अब लोकसभा चुनाव वो अकेले दम पर लड़ेगी। कल जेपी नड्डा, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ दुष्यंत चौटाला की बातचीत हुई थी, उन्होंने दो सीटें मांगी थी, लेकिन बीजेपी की तरफ से साफ कर दिया गया था कल की मीटिंग में कि उन्हें एक भी सीट नहीं मिलेगी, क्योंकि बीजेपी पिछली बार दस की दस लोकसभा सीट जीती थी और इस बार भी दसों सीटों पर बीजेपी अपने दम पर चुनाव लड़ेगी। हालांकि जो हिसार सीट से जो बीजेपी सांसद है विजेंद्र सिंह, उन्होंने इस्तीफा दिया, जिसके बाद बीजेपी ने थोड़ा अपनी रणनीति में बदलाव किया और साफ कह दिया कि चाहे तो जेजेपी अपनी अलग राह चुन सकती है। और और बीजेपी को अंदेशा था कि जब जेजेपी को एक भी लोकसभा सीट नहीं दी जाएंगी तो वो गठबंधन से अलग हो सकती है और ऐसे में हरियाणा राज्य सरकार में कहीं खतरा उत्पन्न ना हो तो इसकी वजह से उन्होंने जेजेपी के विधायकों से संपर्क किया और कई सारे बीजेपी के विधायक अब बीजेपी के संपर्क में, यानी कि जेजेपी में भी दो फाड़ हो चुका है, यानी कि जेजेपी जो दस विधायकों के साथ थी वो चार से पांच विधायकों तक रह गई है।
हम्म
दिल्ली में विधायक दल की बैठक जेजेपी ने बुलाई थी, लेकिन उसमें चार से पांच विधायक ही पहुंचे, बाकी के पांच विधायक चंडीगढ़ में बीजेपी के साथ हैं। यानी कि जो राज्य में जो विधानसभा का गणित है उसमें बीजेपी को कोई भी खतरा नहीं है अपनी इस रणनीति के चलते।
हम्म
और अब साफ है कि बीजेपी अपने अकेले दम पर लोकसभा चुनाव लड़ेगी। जेजेपी का गठबंधन अब केवल औपचारिकता भर है ऐलान करने का कि जेजेपी का गठबंधन टूट गया, लेकिन साफ मैसेज है कि जेजेपी और बीजेपी की राहें अब अलग हो गई हैं। जहां तक आप अनिल विज की बात कर रहे हैं तो अनिल विज को आ, जो मैं जिन जिनके उनके बारे में जानता हूं काफी खांटी स्वयंसेवक हैं, अपने कड़े फैसलों के लिए जाने जाते हैं, अपने जिद्दी स्वभाव के लिए जाने जाते हैं, लेकिन आज तक कोई भी ऐसा काम उन्होंने नहीं किया कि पार्टी ने पार्टी के खिलाफ उनका कोई बयान गया हो।
जी
आज भी उन्होंने कहा कि जो भी अधिकृत बयान देने के लिए वो बयान देगा और वो पैदल ही चल पड़े। वो अपने नियमों के लिए, अपने अनुशासन के लिए जाने जाते हैं, अपने जिद्दी स्वभाव के लिए जाने जाते हैं और जो भी फैसला पार्टी करती है उसको वो मानते हैं। और आज तक अनिल विज क्योंकि काफी कद्दावर नेता हरियाणा के बीजेपी में रहे, जब हरियाणा में बीजेपी को कोई जानता नहीं था उस समय के अनिल विज हैं, तो ऐसे में उम्मीद यही है कि पार्टी के फैसले को वो स्वीकार करेंगे, चाहे उन्हें मंत्रिमंडल में जगह मिले या ना मिले।
जी,
जी
क्या ये पॉसिबिलिटी है कि अनिल विज को भी लोकसभा चुनाव लड़ाया जाए? हरियाणा की दस सीटों पर बीजेपी के कौन से चेहरे होंगे उस पर तो अब मोहर लगेगी धीरे धीरे। एक आपने कहा संभावित हो सकता है कि manohar lal khattar करनाल से चुनाव लड़ें, तो क्या कुछ ऐसे नेता हैं जैसे अनिल विज, उनको कहा जाए कि आप लोकसभा लड़िए?
देखिए आनंद, बिल्कुल ये ये संभावना पूरी तरह से बनी रहती है एक राजनेता के जीवन में कि अगर अगर उसको आ, कहीं अगर उसको संतुष्ट किया जाता है या उसके कद का ध्यान रखा जाता है तो उसे कहीं ना कहीं सेट किया जाता है। राज्यसभा भी हो सकती है और लोकसभा चुनाव है तो लोकसभा चुनाव में भी उनको आ, टिकट दिया जा सकता है, लेकिन टिकट के लिए उनकी आ, लोकसभा सीट को देखना पड़ेगा क्योंकि वो अम्बाला से आते हैं और अम्बाला लोकसभा सीट सुरक्षित है। वहां सांसद होते थे जो केंद्र में मंत्री भी बने, हालांकि उन्हें बाद में हटाया गया, लेकिन बीमारी के चलते उनका निधन हुआ। तो अभी जो अंबाला लोकसभा सीट है वो सुरक्षित होने के नाते अनिल विज वहां से नहीं लड़ सकते। अगर लोकसभा चुनाव लड़ाने की बात आएगी तो उनके लिए सीट बीजेपी को ढूंढनी पड़ेगी कि वो किस सीट से उनको उतार सकते हैं या फिर बाद में उनको या तो मंत्रिमंडल में जगह दी जाए या फिर बाद में उनको कहीं और एडजस्ट किया जाए। ये सभी अभी बात की बातें हैं। जब बीजेपी कोर ग्रुप, हरियाणा का कोर ग्रुप केंद्रीय चुनाव समिति के सामने जाएगा तब ये सारी चीजें साफ होंगी कि कौन लोकसभा का टिकट पाएगा या किसको बाहर का रास्ता देखना पड़ेगा या किसको और लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि कई सारे नेता हैं जो मंत्रिमंडल से बाहर होंगे।
जी
अब उनको आगे धैर्य के साथ प्रतीक्षा करनी पड़ेगी क्योंकि विधानसभा चुनाव भी कुछ समय के बाद भी है, तो हो सकता है कि एक बार फिर से इन लोगों को विधानसभा चुनाव लड़ाया जाए।
जी
जी
देखिए, अब अब जरा इस समीकरण को समझते हैं कि हरियाणा में वोट कंसोलिडेशन इस मूव की वजह से कैसे होगा। बीजेपी के इस प्रकरण से, बीजेपी के इस मूव से क्या बीजेपी को फायदा होगा?
जो नॉन जाट वोट है वो कितना बड़ा है और वो कैसे काउंटर कंसोलिडेट होगा, क्योंकि एक तरफ जाट वोट है और जिसको कि कांग्रेस पार्टी और जे जे पी दोनों उसको अटैक करने की कोशिश करेंगे। आम आदमी पार्टी भी हरियाणा में हरकत कर रहा है। ये तस्वीरें अंदर से आई हैं जहां manohar lal khattar जी खुद मौजूद हैं, जो वहां पर Nayab Saini को गुलदस्ता देकर उनको बधाई देते हुए दिख रहे हैं। ये तस्वीरें विधायक दल की मीटिंग के अंदर से आए हैं जहां manohar lal khattar वहां मौजूद हैं बी जे पी के सेंटर से आए पर्यवेक्षकों के साथ। यतेंद्र, जब हम इस तस्वीर को दिखा रहे हैं तो वहां खट्टर जी हंसते हुए दिख रहे हैं और वहां पर गुलदस्ता देते हुए, बधाई देते हुए दिख रहे हैं Nayab Saini को। लेकिन ये जो समीकरण है वोटों का और सीटों पर कैसे इसका असर पड़ेगा, क्या कांग्रेस और जे जे पी अब एक ही वोट बेस को रिझाने की कोशिश करेंगे? एस सी ओ बी सी पर कितना इंपैक्ट होगा कि एक ओ बी सी चेहरा अब मुख्यमंत्री है?
देखिए आनंद, अगर हरियाणा की राजनीति को समझेंगे तो उसमें एक बड़ा फैक्टर आता है जाट राजनीति का, और हमेशा से कांग्रेस ने जब भी नेता दिया है तो वो जाट राजनीति को ध्यान में रखकर दिया है। भूपेंद्र हुड्डा लगातार उनके मुख्यमंत्री दो टर्म रहे थे तो वो जाट समुदाय से आते हैं, या या उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा को उन्होंने हमेशा से टिकट दिया, या बाकी भी चौधरी वीरेंद्र सिंह जो कांग्रेस के बड़े कद्दावर नेता रहे वो जाट समुदाय से आते हैं। हालांकि वो बाद में बी जे पी में शामिल हो गए, लेकिन उनके बेटे अब फिर से एक बार कांग्रेस में चले गए। और जो किसान आंदोलन चल रहा है वो भी जाट राजनीति के इर्द गिर्द घूमता है। जब बी जे पी की पहली बार हरियाणा में सरकार आई तो जाट वर्सेस अदर जाट की चुनावी लड़ाई देखने को मिली और उसका फायदा बी जे पी को साफ तौर पर हुआ, क्योंकि जाट जहां कांग्रेस इनेलो और इनेलो के साथ था, इनेलो के बाद में दो फाड़ हुए, जे जे पी और इनेलो अलग अलग हुए, लेकिन जाट हमेशा इन्हीं पार्टियों के आसपास घूमता रहा और बी जे पी को इसका फायदा हुआ कि नॉन जाट वोट एक साथ बी जे पी के खाते में गया। हालांकि पिछली बार के चुनाव में मुख्यमंत्री manohar lal khattar के नेतृत्व में चुनाव हुआ, लेकिन कुछ पंजाबी वोट बैंक की वजह से जो नाराजगी थी अदर जाट में, अदर वोट बैंक में, वो थोड़ा सा खिसका, जिसका नतीजा हुआ कि जे जे पी की वैसाखी बी जे पी को लेनी पड़ी। लेकिन इस बार वो वैसाखी ना लेनी पड़े, इसी वजह से ओ बी सी वोट बैंक का ध्रुवीकरण ध्रुवीकरण करने के लिए, एकजुट करने के लिए ये दाव बी जे पी ने खेला है। और यही कारण है कि Nayab Saini जो एक बड़े नेता ओ बी सी समुदाय के माने जाते हैं, और केवल ओ बी सी समुदाय के नहीं, बी जे पी के संगठन के भी खांटी कार्यकर्ता माने जाते हैं, जो निचले स्तर से ऊपर तक बढ़े हैं, उनके ऊपर दाव खेला, क्योंकि बेदाग छवि Nayab Saini की भी मानी जाती है, बड़ा सरल स्वभाव के Nayab Saini माने जाते हैं। तो ऐसे में खट्टर के मुकाबले उनको तरजीह दी गई कि अब ओ बी सी वोट बैंक, क्योंकि हरियाणा में अगर ओ बी सी वोट बैंक की बात करते हैं तो काफी बड़ा वोट बैंक है, हर विधानसभा में अच्छा खासा प्रभाव ओ बी सी वोट बैंक का रहता है, और यही कारण है कि Nayab Saini के नाम पर यह दाव खेला।
नहीं, ये ये देखिए, ये मुख्यमंत्री ये मुख्यमंत्री जी जो अब शपथ लेंगे उनका एकाधिकार है।
वो किसको मंत्रिमंडल में रखें, किसके साथ टीम का, अपनी टीम बनाने का उनका अधिकार है और वो पार्टी की सलाह से ही बनाएंगे। ये एक सेकंड स्टेप है। अभी पहला स्टेप ये था, विधायक दल की बैठक हुई जो आपके सामने है।
आप आपका भी नाम चल रहा है, कोई नई जिम्मेवारी आपको दी जा रही है, क्या है?
सर दो फेरबदल हैं, एक तो जे जे पी के साथ अलायंस का ब्रेकअप और दूसरा सर
नहीं, मुझे मेरे मेरे से अभी तक इस बारे में आ, मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ, आप मेरे भाई हो, मेरे से अभी तक इस बारे में कोई चर्चा नहीं। मुझे केवल इतना ही मैसेज था कि आप चंडीगढ़ पहुंचे और मैं उस नाते से उस अभी मैं आ, वहाँ पे आ, शपथ ग्रहण समारोह है उसके नाते से मैंने कुछ कार्यकर्ताओं को फोन किया।
सर दस में से कितनी सीटें जीतेंगे आप लोग?
दस की दस जीतेंगे, पिछली बार भी जीती थी, दस की दस की दस।
भाटिया जी, आपका नाम भी सीएम के सीएम की रेस में था, आपका नाम संजय भाटिया जी।
आज आज पूरा देश राममय है। आज मोदी जी ने इस देश को इतना ताकतवर देश बनाया और कहां तक लेके गए हैं। जैसे मनोहर लाल जी ने प्रदेश के अंदर काम एक एग्जाम्पल सेट, अगर अगर आपका आप, आप अगर अगर मेरे को उनके सवाल का जवाब देने देंगे तो मैं आपका शुक्रिया।
भाटिया जी, भाटिया जी, अच्छा, आपका सीएम का रेस में नाम चल रहा था।
हाँ बिल्कुल। तो मुझे लगता है मनोहर लाल जी ने जिस तरह स्टेट को आज पूरे हिंदुस्तान के अग्रणी स्टेटों में बना दिया और मोदी जी ने जिस तरह देश को पूरी दुनिया के अंदर सर्वश्रेष्ठ देश बनाने की ओर है, और मैं समझता हूं कि दस की दस सीटें भारतीय जनता पार्टी ही जीतेगी।
तो फिर फेरबदल की जरूरत क्यों पड़ी?
भाटिया जी, अब इधर जवाब दे दीजिए, सीएम की रेस में आप भी थे।
नहीं नहीं, फेर फेर बदल को आप लोकसभा चुनाव के साथ, विधानसभा चुनाव के साथ, आ, मतलब लीडर उसके साथ जोड़ के मत देखिए। पार्टी किस समय क्या करती है। अभी आप सुनिए कि मध्य प्रदेश के अंदर हमारे मुख्यमंत्री मोहन यादव जी राजस्थान में बने, जिन नामों की आप चर्चा कर रहे थे, जिन नामों की मीडिया चर्चा कर रहे थे, वो नहीं बने, दूसरे बने। तो ये मैं समझता हूँ संगठन की राय मशवरा और वहाँ के विधायक दल का फैसला रहता है।
अच्छा भाटिया साहब, आपका नाम सीएम पद की रेस में था, सुबह से चल रहा है संजय भाटिया।
हाँ जी, देखिए, मैंने जो मैंने पढ़ा सोशल मीडिया में, मीडिया में, आप सब भाइयों के माध्यम से मुझे पता चला कि मेरा भी नाम चल रहा है। मेरे।